नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव। आप देखना शुरू कर चुके हमारा खास प्रोग्राम बात अपने देश की। हिंदुस्तान विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र, और यहाँ पर समय समय पर चुनाव भी होते रहते हैं, समय समय पर संघर्ष भी होता रहते हैं, समय समय पर यात्राएं निकलती रहती हैं, समय समय पर यहाँ पर व्यवस्थाएं चलती रहती हैं और समय समय पर यहाँ पर बयानबाजी होती रहती है। और यहाँ आज हम बात करने जा रहे हैं बयानबाजी की। बयानबाजी कौन सी बयानबाजी? बयानबाजी जनता के लिए नहीं, बयानबाजी अपने लिए। बयानबाजी धार्मिक बयानबाजी, वो बयानबाजी जिससे हमारे देश की जो संस्कृति है उस पर वो कुठाराघात हो ही रहा है, साथ ही साथ जो एक धार्मिक उन्माद होता है कहीं ना कहीं वो भी जन्म लेता रहता है समय समय पर। तमाम तरह की डिबेट में हम लोग देखते हैं किस तरह की बयानबाजी होती है, किस तरह की चर्चाएं होती है। उन चर्चाओं के बीच जिस तरह से संभावनाओं का और संघर्ष का बाजार गर्म होता है, तो कहीं ना कहीं ये भी देखने में आता है कि शायद अगर मुद्दे जनता के उठाए जाएं तो शायद बेहतर हो। पर जनता जनार्दन है, जनता केवल वोट देने के समय याद आती है, उस समय तो पैर भी छुए जाएंगे और तमाम तरह के वादे किए जाएंगे। पर जब वादे खत्म हो जाएंगे, चुनाव खत्म हो जाएंगे और जब सत्ता की कुर्सी पर आसीन हो जाएंगे, उस समय जनता जनार्दन नहीं, भाई जनता सेवक बन जाती है। किनके लिए वो सब जानते हैं, यानी हमारे देश के जनप्रतिनिधियों के लिए। खैर, जो मुद्दा आज का बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि मुद्दा आज उठा रहे हैं हम धार्मिक बयानबाजी पे। अगर हम शुरुआत करें तो बहुत तमाम तरह की बयानबाजी की गई। एक नेता की बात करें, अगर उनसे शुरुआत करें तो शायद बेहतर होगा कि एक नेता थे जो कि बसपा में थे, फिर सपा में आए, फिलहाल वो भाजपा में है पुत्र सहित। उन्होंने देश की संसद में एक बयान दिया था, बड़ा चर्चा में रहा कि बिस्की में विष्णु बसे, रम में श्री राम और जिनमें माता जानकी और ठर्रे में हनुमान, सियावर रामचंद्र की जय। ये बयान था और तमाम तरह की बातें भी उस बयान को लेकर हुई और बयान के बाद भी चर्चाएं हुई। खैर चर्चा रही, उसके बाद माफी भी मांगी गई। पर उसके बाद जिस तरह से पटकथा चल रही है हमारे देश में, वो पटकथा बिल्कुल अलग पटकथा है। पटकथा कैसी कि अभी हाल में एक, एक केरल के पूर्व प्रोफेसर, उन्होंने भी तमाम तरह के बयान दिए। उन्होंने बयान दिया कि भगवान श्री राम वनवास काल के दौरान शराब पीते थे माता सीता के साथ बैठ के। ये उनके बयान है, ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये सूत्र बताते हैं। उन्होंने इस तरह के बयान दिए हैं और ये लगातार इस तरह के बयान देते हैं। और जब उनसे कहा गया कि आपको इन बयानों पर माफी मांगनी चाहिए, तो उन्होंने कहा कि मैं इन बयानों पर माफी नहीं मांगूंगा, ये मेरी सही सोच है। खैर, इसके बाद जो बयान चलते रहे तो उनकी आपको चर्चा याद दिला दूं। तमाम तरह के बयान रहे। बयान की अगर बात कहें तो हाल में ही बयान आया था जहां पर अरविंद केजरीवाल, जो कि आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक हैं और दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, तीसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं, उन्होंने बयान दिया था कि नोट पर, यानी भारतीय करेंसी पर, भारतीय मुद्रा पर लक्ष्मी और गणेश की फोटो लगे, कहते इससे अर्थव्यवस्था ठीक हो जाएगी।
अब नोट को लोग कैसे उपयोग करते हैं, किस तरह उपयोग होते हैं, ये सब जानते हैं। सब जगह नोटों का चलन होता है और शायद वहां पर धार्मिक आस्था का एक जो खिलवाड़ होने का जो उन्होंने सोची थी, खैर संभव नहीं, उनका बयान था, उनका कहना था शायद अर्थव्यवस्था ठीक हो जाएगी। इसके बाद हमारे देश में किसी को रावण बोल लिया जाता है, किसी शूर्पणखा बोल लिया जाता है, और यहां तक कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा सात सितंबर 2022 को शुरू हुई और यात्रा के चलते चलते उस यात्रा में इतने विभोर हो गए कांग्रेस के बड़े नेता सलमान खुर्शीद कि उन्होंने राहुल गांधी की तुलना रामचंद्र जी से कर डाली। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी रामचंद्र जी की तरह है और जो कांग्रेस के कार्यकर्ता है वो भरत की तरह है, जो उनकी पादुका को लेकर जगह जगह जा रहे हैं। हालांकि उत्तर प्रदेश में भी वो यात्रा आई थी महज तीन दिनों के लिए, जिसके तहत गाजियाबाद, बागपत और शामली में वो यात्रा का एक जो काफिला था गुजरा था। उसके बाद तमाम तरह के बयान रहे, रावण भी कहा गया, शूर्पणखा भी कहा गया, और जिस तरह ये बयान रहे कहीं ना कहीं हमारी जो देश की संस्कृति है उसको खराब तो करते ही करते हैं और जो हमारी भारतीय राजनीतिक शुचिता है उसको भी खराब करते हैं। भाई धर्म है और धर्म में जो हमारे आराध्य है, जो हमारे भक्ति भाव से जिनकी हम पूजा करते हैं, जिनको हमारे जो हमारे आस्था केंद्र है, वो भगवान हो या किसी भी धर्म के भगवान हो, ईश्वर हो, कोई भी हो, उसके लिए कोई टिप्पणी करना, बयानबाजी करना मेरे ख्याल से ये भारतीय संस्कृति नहीं है। अगर वास्तव में टिप्पणी करनी है तो जनता के मुद्दों पर करें, पर जनता के मुद्दों पर कोई टिप्पणी करना नहीं चाहता। और यहाँ पर सस्ती लोकप्रियता के चक्कर में तमाम तरह के बयान आते रहते हैं। कोई कोई बयान देता है, कोई कोई बयान देता है, और बयानों से जो राजनीतिक बाजार है वो गर्म बना रहता है। अभी हाल में ही बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर ने बयान दिया और उन्होंने सीधे सीधे रामचरितमानस को नफरत फैलाने वाला ग्रंथ बता दिया। उन्होंने कहा इसमें तमाम तरह की चौपाइयां नफरत फैलाने वाली हैं। मनुस्मृति पर उन्होंने कहा कि तमाम तरह की चौपाइयां यहां पर नफरत फैलाने वाली हैं। खैर वो बयान ठंडा ही नहीं हुआ था कि उत्तर प्रदेश के पूर्व मंत्री और समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता एमएलसी स्वामी प्रसाद मौर्य ने उस बयान को और हवा दे दी, यानी आग को और हवा दे दी, और ये कहा कि रामचरितमानस में तमाम तरह की चौपाइयां हैं वो हटनी चाहिए क्योंकि उसमें केवल और केवल दलित वर्ग को निशाना बनाया गया है और अन्य वर्गों की एक प्रशंसा की गई है और जो निम्न वर्ग है उसको यहाँ पर टारगेट किया गया, लक्ष्य बनाया गया है। और उन्होंने भी कहा कि इस तरह के जो चौपाइयां हैं उनका हटाना चाहिए और मैं इस ग्रंथ को नहीं मानता हूं। मतलब क्या, जरूरत क्या, क्या आपने वो ग्रंथ पढ़ा, क्या आपने उस ग्रंथ की जानकारी की, क्या आपने उस ग्रंथ की चौपाइयों का अध्ययन किया? और अगर अध्ययन किया तो फिर उसमें केवल और केवल ये बात बोलना कि इसमें चौपाइयां एक वर्ग विशेष को लेकर टारगेट की गई हैं, वर्ग विशेष का अपमान किया गया है, मेरे ख्याल से न्याय संगत नहीं।
और लगातार जिस तरह के बयान आ रहे हैं उससे एक बात तो स्पष्ट होती है कि हमारे देश में जो राजनीति है उसमें राजनीति मुद्दों की नहीं हो रही है। कोई भी नेता जनता के मुद्दों पर संघर्ष करना नहीं चाहता है। यहां पर राजनीति केवल होती है सस्ती लोकप्रियता के चक्कर में, यहां राजनीति होती है सस्ती चर्चा के लिए, यहां राजनीति होती है अपने आप को हाईलाइट करने के लिए, जिस तरह से यहां पर हाईलाइट किया गया। और यहां पर हाईलाइट अगर मेरे ख्याल से जनता के बीच जाकर जनता के लिए संघर्ष करके करते तो शायद कुछ परिणाम भी बेहतर होते और शायद कुछ जनाधार samajwadiparty के लिए शायद स्वामी प्रसाद मौर्य जुटा भी पाते। सबसे महत्वपूर्ण बात कि जो ये राजनीति है ये इस तरह क्यों होती जा रही है, क्योंकि अगर हम बात करें हमारे देश में तमाम तरह के धार्मिक मुद्दे हमेशा बने रहे। पहले राम मंदिर और बाबरी जो मस्जिद का मुद्दा था चर्चा बना रहा, दशकों और सदियों ये मुद्दा चला। उस मुद्दे पर जब एक बड़ा आदेश सुप्रीम कोर्ट का आया तब इस मुद्दे का पटाक्षेप हुआ और जैसे ही मुद्दा खत्म हुआ उसके बाद दूसरा मुद्दा यहां जन्म लिया, वो जन्म लिया ज्ञानवापी मस्जिद वाला। ज्ञानवापी मस्जिद का मुद्दा की बात करें, उन्नीस सौ तिरानवे मुद्दे की शुरुआत हुई और फिर मुद्दा पर लगातार चलता रहा, स्टे भी लिया गया। उसके बाद 2021 में, अगस्त 2021 में जब पांच महिलाओं ने गौरी मंदिर में पूजा की नियमित अर्जी दी तो मुद्दा फिर गर्मा गया। उसके बाद तमाम तरह के सर्वे वहां पर हुए और वो सारी पटकथा मेरे ख्याल से आम जनता के सामने सबने देखा है कि किस तरह की वहां पर चर्चा हुई, किस तरह सर्वे हुए, किस तरह बवाल हुए और फिलहाल वो मुकदमा अदालत में चल रहा है, हाई कोर्ट में भी, जिला कोर्ट में भी, सुप्रीम कोर्ट में भी, जो जगह अलग अलग याचिकाओं पर। उसके बाद एक मुद्दा और चल रहा है, वो चल रहा है श्री कृष्ण जन्मभूमि ईदगाह, वो भी मुद्दा लगातार चर्चा बना हुआ है, उस पर भी लगातार चर्चाएं हो रही है, उस पर भी लगातार राजनीति हो रही है। तो कहीं ना कहीं जब राजनीति धार्मिक विषयों पर होगी तो इस तरह के बयान चलते रहेंगे। पर सीधे सीधी बात यहाँ पर बयान सनातन धर्म पर क्यों? जब अभी हाल में यहाँ पर देखा था कि एक बयान नुपुर शर्मा जो कि भाजपा की प्रवक्ता थी, उनके बयान पर जिस तरह से उपद्रव की प्रयास किया गया था, देश की वैश्विक छवि खराब हुई थी, आईओसी संगठन के जो देश है उन्होंने निंदा की थी, तो कहीं ना कहीं हमारे देश की जो छवि खराब हो रही है तो हमें ऐसे बयानों से बचना चाहिए। और तमाम तरह के लोगों ने कहा, यहाँ तक कि भारतीय जनता पार्टी ने उनको निष्कासित भी कर दिया पार्टी से छह साल के लिए, और तमाम तरह के उनके खिलाफ फतवे जारी हुए, तमाम तरह की टिप्पणियां की गई। कहीं ना कहीं अगर गलती थी तो उसके बाद इस तरह का जो एक जो परिणाम आना था वो सबके सामने था और सबने इससे एक जानकारी ली कि हमको इस तरह टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। यहां तक कि टिप्पणी का समर्थन करने पर राजस्थान के एक टेलर कन्हैया लाल की हत्या तक कर दी गई, सबके सामने है। ऐसा नहीं है मैं कोई नई बात बता रहा हूं, ऐसा नहीं है कि मैं नई जानकारी दे रहा हूं, ये सबके सामने और सबको पता है कि किस तरह से कन्हैया लाल की हत्या की गई थी। तो धार्मिक मुद्दे किस तरह तक अपनी खराब विभीषिका दिखा सकते हैं, एक ऐसी विभीषिका ला सकते हैं जिसकी कोई उम्मीद नहीं कर सकता है, तो इन मुद्दों पर चर्चा क्यों की जाए।
यहाँ पर तमाम तरह की चर्चा होती है, धर्म पर चर्चा होती है और सबसे ज़्यादा चर्चा होती है सनातन धर्म पर। अब आप कहेंगे सनातन धर्म पर चर्चा क्यों होती है? क्योंकि अभी हाल में देखा तमाम तरह की मूवी बनाई जाती है, तमाम तरह की पिक्चर हम देखते हैं, बॉलीवुड में तमाम तरह की पिक्चरें बनाई जाती हैं, वहां पर भी सनातन धर्म का उपहास उड़ता है। अगर उपहास उड़ता है तो उसकी उपहास की निंदा करना हम जैसे खबरनवीसों का काम है और हम ऐसा काम हमेशा करते रहेंगे। अगर गलत है तो गलत है, अगर आप वास्तव में आस्था के केंद्रों के साथ खिलवाड़ करेंगे, उनके चरित्रों के साथ, उनके पात्रों के साथ आप खिलवाड़ करेंगे, उनको आप गलत दिखाएंगे, जनता के सामने उनको गलत तरीके से परोसेंगे या उनका गलत चित्रण करेंगे, तो हम जैसे खबरनवीसों की ये नैतिक कर्तव्य है और मौलिक कर्तव्य भी है और हमारा ये दायित्व है कि हम ऐसी चीजों के लिए पूर्ण तरह से निंदा करते नजर आएंगे और निंदा की। अभी हमने हाल में देखा आदि पुरुष में जिस तरह से भगवान श्री राम का, हनुमान जी का, रावण का जैसा चित्रण दिखाया, वो कल्पना के योग्य नहीं, क्योंकि हमने रामायण भी देखी है रामानंद सागर की, और मैं रामानंद सागर की महाभारत भी देखी, जहां पर जो चित्रण है, जो चरित्र है, जो पात्र हैं, उनको ऐसे दिखाया गया है कि आज भी हम देखते हैं कि रामायण में अरुण गोविल ने जिसने राम का किरदार निभाया था, भगवान राम का, उनको आज भी लोग राम की तरह ही देखते हैं, छवि देखते हैं, विश्वास करते हैं। भले ही वो राम नहीं है, पर जो छवि उन्होंने बनाई थी उस छवि को लोग याद करते हैं और उस रामायण को लोग आज भी नहीं भूल जाते हैं। और सब ये जानते हैं जब वो रामायण का टेलीकास्ट होता था तो सड़कें वीरान हो जाती थी, और क्योंकि टीवी उस समय इतनी उपलब्ध नहीं होती थी, जहां पर टीवी होती थी वहां पर भीड़ लग जाती थी, और जिसकी एक बार दोबारा पुनरावृत्ति हम देख चुके हैं। जब कोरोना काल चल रहा था तब भारत सरकार के द्वारा तमाम चैनलों पर रामायण और महाभारत की शुरुआत की गई, और तब भी वही स्थिति बनी जो उस समय बनती थी जब रामायण की शुरुआत उस समय हुई थी पिचासी के दशक में, नब्बे के दशक में। तो ये बात स्पष्ट करते हैं कि कहीं ना कहीं जो हमारे आस्था के केंद्र हैं, जिनको मानते, जिनको हमने चित्रण सही रूप से देखा है, उनके प्रति हमारी आस्था और वो विचार आज भी हैं। तभी इस समय के, इस इक्कीसवीं सदी में भी जब रामायण दोबारा, महाभारत दोबारा दिखाई गई रामायण सागर की, तब लोग उसी श्रद्धा भाव से, उसी आध्यात्मिक भाव से, उसी विचार के साथ टीवी के सामने बैठे नजर आए। उस समय अगर हम बात करें तो उस समय दूरदर्शन पर जब ये रामायण दिखाई जा रही थी, महाभारत दिखाई जा रही थी, तो उस समय दूरदर्शन की टीआरपी अन्य चैनलों से सबसे ज्यादा थी, जो बात स्पष्ट करती है कि भले ही एक सदी इक्कीसवीं जरूर हो, पर आज भी हम उन चित्रणों को, उन चरित्रों को याद करते हैं। तो कहीं ना कहीं जो हमारी बॉलीवुड है या हमारी फिल्म इंडस्ट्री है, वो भी समय अनुसार बेहतर भी किया है, पर आज की इंडस्ट्री में जिस तरह से आदि पुरुष और माँ काली जैसे जो, जो यहाँ पर अभी फिल्में, फिल्में आई थी, उनसे स्पष्ट होता है कि कहीं ना कहीं अगर सनातन धर्म लचीला है, सनातन धर्म क्षमा करने वाला है, सनातन धर्म लोगों को बात सुनने वाला है, तो कहीं ना कहीं उसके साथ अगर इस तरह की खिलवाड़ होगी तो वो खिलवाड़ गलत होगी, और कम से कम जो फिल्म इंडस्ट्रीज है उनको भी इस खिलवाड़ से बचना चाहिए।
क्योंकि अगर आप खिलवाड़ से बचे रहेंगे तो शायद लोग उन पिक्चरों को, उन मूवी को देखना देख भी सकेंगे। यहाँ पर किसी मूवी को बनाने की जो एक सोच गलत नहीं है, निर्देशन गलत नहीं है, पर कम से कम चरित्रों के साथ, जो पात्रों के साथ सही न्याय होना चाहिए। वो जैसे हमारे धार्मिक ग्रंथों में दिखाए गए हैं, बताए गए हैं, उन्हीं का चित्रण पब्लिक के सामने, जनता के सामने लाना जाना चाहिए, ना कि बिना टपुंड के रावण को और चमड़े के वस्त्र पहने हनुमान जी को। क्योंकि जब हम धर्म के साथ खिलवाड़ करते हैं तभी धार्मिक चर्चाएं होती रहती है, धार्मिक बयानबाजी होती है। कहीं ना कहीं अगर चंद्रशेखर या स्वामी प्रसाद मौर्य इस तरह बयान दे रहे हैं तो उसके पीछे उनके विचारों को खराब करने वाली इसी तरह की कुछ कुत्सित मानसिकता से भरी फिल्में या विचार भी हैं। क्योंकि जो इंसान देखता है, जो सुनता है, उसी के अनुसार वो विचार भी लाता है, और जब विचार लाता है और तब वो व्यक्त करता है तो व्यक्त केवल जो सामने है वो हम देख चुके हैं। इसलिए यहाँ पर केवल और केवल मेरा मानना यहाँ पर यह नहीं कि आप किसी भी विचारों को किसी भी धर्म के ऊपर कटाक्ष करें। मेरा मानना यह है कि वास्तव में आप चाहते हैं कि राजनीति हो, अगर वास्तव में आप चाहते हैं कि व्यवस्थाएं ठीक हो, अगर आप वास्तव में चाहते हैं कि हमारा देश विश्वगुरु बने, तो उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात है कि कम से कम अगर बयानबाजी करनी है, राजनीति करनी है, तो वो राजनीति जनता के मुद्दों पर करिए, ना कि भगवान पर, ना कि ईश्वर पर, ना कि आस्था के केंद्रों पर, ना ही किसी धर्म पर। वो धार्मिक ग्रंथ जो प्रत्येक हिंदुओं के घर में पाए जाते हैं, वो धार्मिक ग्रंथ जो लोगों की आस्था के केंद्र हैं, वो धार्मिक ग्रंथ जिनको लेकर हम देखते हुए, जिनको पढ़ते हुए बड़े हुए हैं, उन धार्मिक ग्रंथ पर किसी तरह की टिप्पणी करना निश्चित रूप से एक ऐसा अपराध है जिसकी कोई सजा ही नहीं है। हालांकि हमारे देश में व्यक्ति के अधिकार को लेकर और तमाम तरह की धाराएं बनी हुई हैं, तमाम तरह के जो व्यवस्था दंड संहिता बनी हुई है, पर कहीं ना कहीं अब समय आ गया है कि हम उन दंड संहिताओं को, उन व्यवस्थाओं को, उन नियमों को और कड़ा करें। अगर हम उन नियमों को कड़ा करेंगे तो कहीं ना कहीं आने वाले समय में और बेहतर चीजें हो सकेंगी। आने वाले समय में इस तरह के बयानबाजी के लिए हमारे देश में कोई जरूरत नहीं है, ना इन बयानबाजी के लिए हमारे देश में कोई जगह है। बयानबाजी करनी आप बिल्कुल करिए, आरोप प्रत्यारोप के दौर तो व्यवस्थाओं पर चलते रहते हैं, आरोप प्रत्यारोप के दौर तो जरूरत के मुताबिक से होते रहते हैं, आरोप प्रत्यारोप के दौर तो चुनाव के समय आते रहते हैं, वो दौर है वो चलते रहेंगे। पर दौर के अलग अगर हमको अपने आप को बेहतर करना है या हम चाहते हैं कि जनता जनार्दन के सामने कुछ बेहतर तस्वीर पेश हो, अगर हम चाहते हैं कि जनता के लिए कुछ बेहतर काम हो और जनाधार मिले, तो जनाधार के लिए मेहनत करिए, संघर्ष करिए, ना कि इस तरह की राजनीति करिए। अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं तमाम देश के नेताओं को जिन्होंने पूर्व में बयान दिए हैं या जो इस तरह के बयान देने की सोच रखते हैं, मैं एक ही बात कहना चाहूंगा, एक ही निवेदन करना चाहूंगा, कम से कम राजनीति में धर्म को मत लाइए। राजनीति में जनता के मुद्दे रखेंगे तो शायद जनाधारी बड़े बदलेगा और तस्वीर बदल सकती है। और वास्तव में आप चाहते हैं कि राजनीति करनी है, बयानबाजी करनी है तो जनता के मुद्दों पर करिए, जनता के लिए संघर्ष करिए। और मेरे ख्याल से अब इस दशक में जहां पर सरकारें चालीस परसेंट से ऊपर बन रही हैं, जहां पर तमाम तरह की सरकारें बनती और बिगड़ती रहती हैं, वहां पर अगर वास्तव में बदलाव चाहिए, उस बदलाव के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, उस बदलाव के लिए आपको संघर्ष करना पड़ेगा, उस बदलाव के लिए आपको पटकथा चेंज करनी पड़ेगी। वो पटकथा बयानबाजी से नहीं होगी बल्कि संघर्ष से होगी। पर अगर वास्तव में बयानबाजी करनी है तो आरोप प्रत्यारोप को दौर जारी रखिए, पर कम से कम भगवान को छोड़ दीजिए, आस्था के केंद्रों को छोड़ दीजिए और धर्म को छोड़ दीजिए, क्योंकि धर्म आस्था के लिए बना हुआ है, भाव के लिए बना हुआ है, भक्ति के लिए बना हुआ है, श्रद्धा के लिए बना हुआ है, ना कि राजनीति के लिए। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।